लोकतंत्र के महापर्व यानी चुनाव की शुरुआत हो चुकी है। निर्वाचन आयोग ने चुनाव कार्यक्रम घोषित कर दिया है और अब जल्द ही गली गली में चुनाव का शोर सुनाई देगा। प्रत्याशी फिर से अपने वादे और दावे लेके मतदाताओं के बीच में पहुँचेंगे। हमारे साथ इस चुनाव में आधी आबादी, जिसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती किसी सरकार को बनाने के लिए, आधी आबादी के सदस्य मतलब महिला वर्ग मौजूद है, जिसमें हर आयु वर्ग या हर समाज या हर एक तरह से स्टेटस के लोग हैं, उनसे हम पूछेंगे कि ये ये जो चुनाव होने वाला है, उनके दिमाग में क्या ऐसे मुद्दे हैं जो चाहते हैं कि वो आने वाली सरकार है, वो उनको उन मुद्दों पे ध्यान दे, उनके लिए काम करे, और ऐसे क्या इस पिछली सरकार ने ऐसे कौन से काम अधूरे रह गए जिसके लिए उनके मन में कसक है। मैम ये बताइए कि ये अब चुनाव है 19 जनवरी 19 अप्रैल को जबलपुर में वोट डलने वाले हैं, नेता आएँगे, पार्टी आएँगी, भाषण होंगे बड़े बड़े। आप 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 जो ये नई सरकार आने वाली है, इनसे क्या अपेक्षा करती है कि भाई कौन सी ऐसी चीज़ है जो ये मतदाताओं के लिए मन की हो सकती है या उनकी सुविधा से जुड़ी हो सकती है, आपको क्या लगता
अ, मैं एक्चुअली जबलपुर निवासी हूँ, तो मेरा ये कहना है कि जबलपुर को हम लोग को महिलाओं को ये लगता है जबलपुर को निगलेक्ट किया जाता है, क्योंकि जबलपुर में ना बहुत अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं, ना आपके बच्चे से हम लोग के बाहर बच्चे रहते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज़ है, कनेक्टिविटी नहीं है, एजुकेशन का मुद्दा बहुत ज़्यादा है।
है? कनेक्टिविटी नहीं है आपके,
तो मैं आने वाली सरकार से, जो भी सरकार है उससे मैं ये अपेक्षा करती हूँ कि जबलपुर को थोड़ा सा विशेष ध्यान दें, क्योंकि हम लोग के लिए ट्रेन की सुविधाएँ नहीं, स्वास्थ्य के लिए सुविधाएँ नहीं है, कि बहुत अच्छे हॉस्पिटल्स नहीं है। हम लोगों को अपने बेहतर ट्रीटमेंट के लिए हम लोग को आसपास के जो अच्छे शहर हैं वहाँ हम लोगों को जाना पड़ता है। कभी कभी इमरजेंसी हो जाती है तो वो बहुत मुश्किल होता है। तो हम ये चाह रहे हैं आगे आने वाली सरकार स्वास्थ्य पे भी विशेष ध्यान दे जबलपुर शहर को लेके, और क्योंकि सबके सीनियर सिटीजन सबके यहाँ एल्डर्स रहते हैं तो वो मुश्किल होता है हम लोगों के लिए। और हम लोग चाह रहे हैं शिक्षा पर भी जबलपुर सरकार थोड़ा सा इस बारे में विशेष ध्यान दे, क्योंकि बच्चों को आजकल सभी बच्चे बाहर जाके पढ़ना चाह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे एजुकेशन सिस्टम ही नहीं है बहुत अच्छा, तो इसलिए हम लोग के बच्चे अननेसेसरी उनको बाहर जाना ही पड़ रहा है। बाहर जाते कमी है तो बाहर जाते हैं पढ़ने, हाँ जी, पढ़ने के लिए बाहर जाते हैं, फिर जब बाहर जाते हैं फिर वही वो बच्चे बाहर सेटल भी हो जा रहे हैं।
मतलब बड़े शिक्षा संस्थानों की कमी है जबलपुर, तो इसलिए बच्चों का माइग्रेशन हो रहा है,
तो कहने का मतलब फिर क्या उनके पेरेंट्स घर में जबलपुर में अकेले, वो बूढ़ा एक्चुअली कह रहे रिटायरमेंट का शहर है, कहते भी हैं ये लोग, क्योंकि सबके बच्चे तो बाहर चले गए, कोई अब्रॉड जा रहा है, कोई बॉम्बे दिल्ली सब जगह सेटल हो जा रहा है, तो बचते यहाँ पे बूढ़े बचते हैं।
मतलब बूढ़ों का शहर हो जाएगा, रिटायरमेंट का शहर। हाँ हाँ जी जी जी।
तो कम से कम बच्चे यदि यहाँ पे अच्छा उनको एजुकेशन मिलेगी तो बच्चे यहीं पे रहेंगे, उनको अच्छा रोजगार मिलेगा तो यहीं सेटल होंगे, तो पेरेंट्स के पास भी बने रहेंगे। तो हमारा मुद्दा है कि सरकार इन सब चीज़ों पे विशेष ध्यान दे।
तो देखिए बड़ा गंभीर विषय है जो ये कह रही कि भाई बच्चे जो हैं वो बड़े शहरों में रोजगार के लिए चले जाते हैं, तो माँ बाप यहाँ अकेले रह जाते हैं, उनकी देख रेख करने वाला कोई नहीं। तो अगर यही उनको रोजगार मिलता है, बढ़िया शिक्षा मिलती है या बेहतर हेल्थ की सुविधाएँ मिलती है, तो निश्चित रूप से बच्चे बाहर नहीं जाएंगे, यहीं अपने माँ बाप की। मैम आप आप बताइए, ये जो सरकारें इतनी सारे दावे वादे करती हैं, ये क्या सचमुच में पूरे होते हैं क्या?
नहीं एक्चुअली सारे दावे जब जो नेता जहाँ से खड़ा होता है उस एरिया का तो विकास हो जाता है, पर हम लोगों के जबलपुर में तो कोई खास विकास हो नहीं पाता।
जी।
यहाँ सबसे पहले अगर जैसे एजुकेशन सेंटर में ही जाएँ तो एजुकेशन जो है वो है, वहाँ स्टाफ भी नहीं रहता ठीक से, क्योंकि वो अपॉइंट होते नहीं है नए, और इतना भारी गैप हो गया है लोगों के बीच में, जो सीनियर थे, जैसे सीनियर रिटायर हो जाते हैं उसके बाद कोई आता नहीं है, फिर गेस्ट फैकल्टी और इस सबसे काम चला के एजुकेशन का कचरा होता जा रहा है। एजुकेशन को सबसे पहले एजुकेशन और स्वास्थ्य को स्ट्रांग बनाना पड़ेगा, तब विकास हो सकता है। और जहाँ तक बच्चों का सवाल है, नो डाउट यहाँ कोई जॉब नहीं है किसी भी तरह का, बच्चे सबके बाहर जा रहे हैं। हमारा स्नेह नगर ही जो है ना, अगर देखा जाए बूढ़ों का ही होता जा रहा है, यहाँ कोई है ही नहीं।
जी जी। तो एक एक बड़ा सवाल है कि ये जो सरकार पिछले दस साल से आ रही मोदी जी की, इतने बार बार कहा कि सत्तर सालों में इतना करप्शन हुआ, ये सब कुछ हुआ, तो क्या इन दस सालों में आपको लगा कि वो जो करप्शन का नारा था या करप्शन की जो प्रैक्टिस थी कम हो गई या और बढ़ गई?
सर कुछ तो कम हुआ है, बढ़ तो नहीं गई लेकिन कम हुआ है। पर चूंकि सत्तर साल से रूट्स में जो चीजें भरी हुई हैं वो कैसे एकदम निकाल लेंगे? हम ही लोगों के बीच के लोग जब शुरू से पैसा खा रहे हैं हर जगह, तो एकदम से अब वो हो ही नहीं सकता। काम चोरी इतनी एक और बात है, सरकार में सरकारी कर्मचारियों की काम चोरी भी बहुत ज्यादा है अगर देखा जाए,
मतलब मुंह में राम बगल में छुरी वाला मामला।
क्योंकि वो आप इसमें सरकार कुछ नहीं कर सकती। लोगों को खुद अपनी जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए कि मुझे काम करना है, मेरी ड्यूटी है, मुझे सरकार इतना पेमेंट दे रही है तो मेरा दायित्व बनता है कि मैं काम करूं। पर क्या है, जब तक सेल्फ अवेयरनेस नहीं आएगी ना कोई सरकार कुछ कर सकती है ना कोई कुछ कर सकता है।
तो ये कह रहे जब तक सेल्फ अवेयरनेस नहीं आएगी तब तक सुधार होना समाज में मुश्किल है। सरकारें तो उस दिशा में काम कर सकती पर हमें सक्रिय भूमिका निभानी। आप आप बताइए कि ये जो आधी आबादी की बात करते हैं इतनी सारी, तो चुनाव में जब टिकट देने की बात आती है तो महिलाएं पीछे हो जाती हैं, उनको तो नंबर ही नहीं आता उतना।
अभी जो टिकट डिक्लेयर हुई उसमें महिलाओं को काफ़ी टिकट दी गई हुई है। इस बार थोड़ा सा महिलाओं को आगे बढ़ाया गया है। अब विपक्ष की देखिए कैसा क्या आता है रिस्पॉन्स, बट बीजेपी के
देखिए अब इन्होंने कहा कि एक रिजर्वेशन का बिल भी पारित किया, तैंतीस परसेंट महिलाओं को हम सरकार कह रही कि टिकट देंगे, लेकिन 2026 में देंगे, 2024 में क्यों नहीं दे दिया?
ये भी काफ़ी बड़े मुद्दा है, सही बात है।
तो ये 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 महिलाओं को लगता है कि नहीं भाई हम 50 परसेंट है तो 50 परसेंट हमारा हक है।
फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट हम लोगों को मिलना चाहिए, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
और और ऐसे क्या आपको मुद्दे लगते हैं कि जिन जिस दिशा में अगर सरकार काम करे तो लोगों का जीवन स्तर बेहतर हो सकता है, नहीं आने वाली सरकार?
अभी तो ऐसा कुछ नहीं है समझ में आ रहा।
जी जी ये जी जी जी
बेरोजगारी है काफ़ी बड़ा मुद्दा, उसमें अवेयरनेस आना चाहिए। और बाकी अभी तो मैं प्रेजेंट के काम से सेटिस्फाइड हूँ।
मतलब जो मोदी जी का अभी का कार्यकाल था, बहुत आपको लगता है बहुत अच्छा काम किया उन्होंने, है ना?
हाँ उनसे तो मैं सही हाँ मुझे सही लगा, मुझे सही लगा। हाँ।
चाहे वो राम मंदिर का सनातन का मुद्दा हो,
बहुत बड़ा काम वो सॉल्व हुआ उनका, काफ़ी बड़ा मुद्दा था वो सॉल्व हुआ उन्होंने।
वो उनका नहीं, हम सबके लिए, हम सबका मुद्दा था वो
हाँ, सनातन धर्म को आगे बढ़ाया, ये चीज़ काफ़ी अच्छी चीज़ थी।
जी जी। आप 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 मैं आप कुछ जी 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 आप आइए ये कुछ कहना चाह रही हैं आप बताएँ।
सर एक चीज़
यहाँ यहाँ आ जाइए प्लीज़।
सर ये ये जो बेरोजगारी का मुद्दा है, बेरो बेरोजगारी का जो मुद्दा है वो सिर्फ़ इसलिए है क्योंकि हो क्या रहा है, बेरोजगारी लोगों को सरकारी नौकरी चाहिए जहाँ कुछ काम नहीं करना पड़े, इसलिए उन्हें बेरोजगारी दिखती है।
हाँ एक मिनट हाँ जी फिर से बोलिए क्या कहना है आप?
जाए ना कुछ काम करेंगे जाके, आप अब जो पढ़ के निकल रहे हैं बच्चे उनको कुछ आता नहीं, पर चाहिए सरकारी नौकरी।
नहीं बच्चे पढ़ के नहीं, नहीं आता तो कि, अगर क्यों भाई हम स्कूल एजुकेशन में ही जब उनको स्किल्ड कर दें तो तब आने लगेगा।
वो इसी आने लगेगा तो उसके लिए टीचर नहीं है, उसके लिए टीचर नहीं है।
तो उनको आए इसलिए नहीं आ रहा सिस्टम नहीं है हाँ।
हमने पहले भी बोला कि उसके लिए स्टाफ अच्छा चाहिए, स्टाफ ही नहीं है तो बच्चे जो निकल रहे हैं वो उतने अच्छे निकल नहीं रहे। फिर उनको सरकारी नौकरी के अलावा प्राइवेट में काम करना नहीं है। काम करने की अपॉर्चुनिटी बहुत है अगर करना चाहें तो, पर सबको सरकारी नौकरी चाहिए तो ये तो पॉसिबल है ही नहीं। सरकारी नौकरी मिल जाए एक बार और हम 10 से 5 तक इधर उधर घूम के टाइम पास करके पान थूक के और ये काम करके, और एक ये पान पराग का गुटखे का बंद होना चाहिए, टोटल बंद होना चाहिए,
बिल्कुल ये महिलाओं की बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल बंद होना चाहिए।
पान परा गया जो गुटखा है ये समाज के लिए नासूर है आपके ना
नासूर है वो, नासूर है और उसका कचरा फैलाते हैं और अपनी जिंदगी को बर्बाद कर रहे हैं बच्चे, जरा जरा से बच्चे, छोटे छोटे से बच्चे शुरू कर देते हैं खाना उसको, और वो कहीं भी थूकना, उससे गंदगी बढ़ती है।
मतलब सरकार को बैन करना चाहिए आपके कहना।
बैन कर देना चाहिए बिल्कुल, ये तो बिल्कुल बैन होना चाहिए, पान पराग गुटखा सब बैन होना चाहिए बिल्कुल।
ये तो कैंसर भी होता है जहरी होता है डॉक्टर इतनी चलता उसमें लिखा भी रहता बल्कि।
बिल्कुल, वो बिल्कुल कैंसर तो है ही, वो तो बच्चों की ज़िंदगी को बर्बाद कर ही रहा है वो सबको।
तो तो ये ये मैडम की मांग है कि जो गुटखा है या पान पराग है उसको सरकार को सबसे पहले बैन करना चाहिए। हमारे साथ कुछ और आधी आबादी की लोग हैं उनसे बात करते हैं कि ये ये बताएँ आप सीनियर सिटीजन हैं तो अब अक्सर देखा जाता है कि समाज में सीनियर सिटीजन मतलब रिटायर आदमी बूढ़ा आदमी अब उसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।
जी। हुँ। नहीं, नहीं, ये मोदी को करना चाहिए कि जिनके बच्चे बाहर जॉब में गए हैं या पढ़ने के लिए गए हैं, मतलब उनकी प्रोटेक्शन के लिए मतलब कुछ भी अ, जो सीनियर सिटीज़न घर में वृद्ध लोग हैं, उनकी कुछ सुरक्षा के लिए कुछ एक पुख्ता इंतज़ाम करना चाहिए गवर्नमेंट को।
हाँ।
और दूसरा जैसे बेरोज़गारी का है, मै मैडम ने बेरोज़गारी की बात उठाई, तो हमारा ये कहना है कि जो रिज़र्वेशन अ, जो आपने किए हैं, वो हमारी समझ से गलत हैं, कि आप मतलब अ अ, सामान्य वर्ग के लिए कुछ और कर रहे हैं हाँ, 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 वो उनको हटा देना चाहिए।
मतलब जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशनल में या नौकरी में रिजर्वेशन है वो सत्तर साल पचहत्तर साल बाद इनकी
मतलब इससे हाँ, जो सामान्य वर्ग के जो 90% बच्चे हैं बेचारे अ, मतलब किसी जॉब में नहीं आ पाते और लेकिन जो अ, पिछड़े वर्ग के लोग हैं, जो अ, रिज़ रिज़र्वेशन कोटे में आते हैं, वो फ 30 या 40% में आके गवर्नमेंट जॉब पा पा लेते हैं।
मतलब आपका कहना है कि योग्यता पैमाना होना चाहिए।
योग्यत योग्यता पैमाना होना चाहिए हमारी समझ से, उसी के अनुसार से चयन होना चाहिए, उसी के अनुसार से सब बातें होना चाहिए।
एक एक बात और कोरोना के पहले जो ट्रेनों में सीनियर सिटीजन को रिजर्वेशन मिलता रिजर्वेशन में जो एक कंसेशन मिलता था वो भी सरकार ने चालू नहीं किया।
हाँ।
तो ये लगता है आपकी मांग है कि सरकार को इसको चालू करें?
बिल्कुल हंड्रेड हंड 100% हमको माँग है कि सीनियर सिटीज़न के लिए पहले लोअर बर्थ का कुछ भी हो, कैसे भी उनको देना है और जो प पैसे में रिबेट किया था, वो भी उनको देना चाहिए।
जी।
और और फ़्लाइट भी जो हम लोग के लिए जो कनेक्टिविटी इन्होंने बंद की है।
जबलपुर तो बड़ा भारी एयरपोर्ट बन गया अभी तो।
हाँ वही चार सौ करोड़ रुपए सुना है खर्च खर्च हुआ है लेकिन उसके हिसाब से सारी फ़्लाइट कम कर दी गई हैं जबकि बढ़ाना चाहिए उनको फ़्लाइट।
हाँ।
इवन यूपी के लिए कोई भी कनेक्टिविटी फ़्लाइट नहीं है वो भी उनको चालू करना चाहिए। और जो चालू थी उनको भी बंद कर दिया। तो फ़र्स्ट हमारा पॉइंट ये है कि उनको फिर से चालू किया जाए क्योंकि हम लोग बीस बीस घंटे का सीनियर सिटीजन होके सफ़र नहीं कर सकते।
तो ये ये मांग है कि जो फ़्लाइट है जबलपुर से वो शुरू की जाए बीस बीस घंटे का सफ़र करके वो इस तरह से यात्रा नहीं की जा सकती आज के समय में। आप बताइए कि ये जो इतनी सारी बातें महिलाओं सुरक्षा की की जाती है, कानून भी बनते हैं, बहुत कुछ होता है, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि अभी भी महिलाओं पर अत्याचार की संख्या वो कम होने का नाम नहीं ले रही, तो क्या सरकार इस मोर्चे पे फेल है?
हाँ, ज़रूर।
जी जी।
<laughs> क्योंकि अ अ, जो म मतलब जो अत्याचार होते हैं जो महिलाओं के ऊपर वो काफ़ी हद तक ज़्यादा मतलब ये हो रहा है तो ये है कि कम होने चाहिए। अब ये सरकार से अभी आने वाली सरकार से यही हमारा ये है कि ये सब महिलाओं के ऊपर जो अत्याचार हो रहे हैं वो काफ़ी हद तक कम हो और हमको ज़्यादा से ज़्यादा हर जगह ये प्रो प्रोटेक्शन मिले प्रोटेक्शन हाँ सुरक्षा मिले।
सुरक्षा मिले ताकि महिलाएँ समाज में सुरक्षित महसूस करें और घूम सकें फिर सकें या काम कर सकें।
हाँ जी हाँ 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 बिल्कुल घूम सके हाँ हाँ।
जी जी, आपको क्या लगता है कि ये जो अब, अब सरकार आने वाली है, इससे क्या ऐसी पिछली सरकार में कमियाँ रह गई जो ये सरकार अब चाहे तो जनता के हित में निर्णय लेकर उनको पूरा कर सकती है?
पिछली सरकार पिछली सरकार ने काफ़ी कमियाँ छोड़ी है। जबलपुर के विकास के लिए बिल्कुल ध्यान नहीं दिया गया, हर चीज़ में पिछड़ा कर छोड़ दिया है। एयरपोर्ट की जैसे अभी एक मैडम ने बात करी कि कोई फैसिलिटी नहीं है सारी, और कनेक्टिविटी भी नहीं है, ना बॉम्बे की है ना कहीं, अगर बच्चे बाहर हैं सारे, ना उद्योग के लिए कभी किसी पिछले वाले गवर्नमेंट ने सोचा है, ना स्वास्थ्य के लिए सोचा है।
जी जी।
स्वास्थ्य के लिए हम लोगों को बाहर जाना पड़ता है अभी तो सभी लोगों का ये कहना है। तो हमारा जबलपुर में किसी तरीके का कोई विकास पिछली सरकार ने आज तक नहीं करा। मैं तो अभी इस सरकार से कि भी जो हमें उपेक्षा थी वो काम नहीं कर पाई। तो हम आगे हम <clears throat> जो सांसद महोदय हैं हमारे अभी चुनाव लड़ना है तो और विधायक जी से जो हमारे एरिया के, तो मेरी उनसे यही कहना है कि अब जो हम लोग पिछड़े हुए हैं, कम से कम हंड्रेड परसेंट आप नहीं कर सकते हो तो कुछ तो चीज़ लेकर आओ जबलपुर के लिए कि जिसमें हम सीनियर लोगों के लिए प्रॉब्लम ना जाए।
जो चुनाव लड़ रहे हैं, जो आए
जरा सा हमको अगर ब्लड चेक कराना पड़ता है तो यहाँ डर लगता है कराने में। हमको है ना बाहर जाके हमारे बच्चे वहाँ कहते हैं कि नहीं भाई यहीं कराओ, क्योंकि जबलपुर में आप लोग है ना कुछ कुछ भी हो जाएगा, क्योंकि जबलपुर के लिए कोई नेता सहयोग नहीं कर रहा है किसी भी चीज़ को लेकर, चाहे बीजेपी का हो चाहे पिछली सरकार कांग्रेस की हो। अब मेरा सांसद महोदय जो आने वाले हैं, जो भी आए, अभी कांग्रेस का तो कोई नाम आया नहीं है, अब तो जो भी आए उनसे ये मेरा कहना है सरकार से और उनके सांसद से भी कि हमारे जबलपुर के लिए मेन मेन जो ज़रूरत है, स्वास्थ्य की, शिक्षा की, बेटियों की यानी लेडीज़ के लिए, <clears throat> बच्चों की पढ़ाई के लिए भी नहीं है। सब बच्चे, हम लोग सब सीनियर एरिया है, सीनियर हो जाएगा जबलपुर थोड़े से दिन बाद, तो कम से कम चार छः चीज़ ऐसी लाए, कुछ बच्चे तो जबलपुर में रहें।
और हम लोगों को स्वास्थ्य के लिए कम से कम यहाँ ठीक तो रहे, कल को कोई इमरजेंसी आती है तो हमारे पास कुछ भी नहीं है।
तो ये देखिए आधी आबादी का साफ़ कहना है कि जो कोर इशूज हैं, शिक्षा है, रोज़गार है, स्वास्थ्य है, सरकार को उस दिशा में भी बहुत काम करने की ज़रूरत है। काम हुआ है, लेकिन अभी जो लोगों की अपेक्षाएँ हैं वो शायद पूरी नहीं हो पाई। तो वो उम्मीद करें कि अब जो जबलपुर से या जो भी सांसद बनेगा या मंत्री बनेगा या दिल्ली में नई सरकार बैठेगी, वो इन मुद्दों पर ध्यान देगी और ज़रूर उनकी अपेक्षाओं को पूरा करेगी। Ajay Tripathi, ABP news, Jabalpur.